जहां एक तरफ UN ने भारत के लिए कहा है कि भारत ने सचमुच बहुत बड़ा काम किया है, भारत ने 32 मिलियन डॉलर दे दिए हैं। एक सौ तिरानवे देशों में से मात्र सैंतीस देशों ने पैसे दिए हैं, जिसमें से एक भारत भी है। आखिरकार हाल फिलहाल में UN के ऊपर आरोप लगे थे, उसके बीच भारत ने पैसे क्यों दिए हैं? और सबसे मज़ेदार बात यह है कि अमेरिका ने अब तक पैसे नहीं दिए हैं। आखिर क्या है मामला? तो वहीं दूसरी तरफ ये जो देश देख रहे हैं मालदीव, इस मालदीव के साथ क्या चल रहा है? क्या दो देशों की यहाँ पर एक साथ एंट्री हो रही है? और ये एंट्री भारत के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। भारत यहाँ पर क्या एक बड़ी भूल कर रहा है एक देश को इग्नोर करके, जो मालदीव के साथ मिलकर भारत के लिए बहुत बड़ी समस्या खड़ी कर सकता है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। cisnewsnetwork के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ये जो देख रहे हैं UN, इस UN को बदलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और हाल फिलहाल में UN को लेकर एक बड़ा हंगामा मचा था, तब मचा जब इजराइल ने UN के ऊपर एक बहुत बड़ा आरोप लगाया। और इजराइल ने जो आरोप लगाया उसका असर ये हुआ कि नौ देशों ने इसकी फंडिंग तक रोक दी। हालांकि जिस UN के बॉडी पर यह आरोप लगाया गया वो था UNRWA। इजराइल का कहना था कि सात अक्टूबर को जो हमला हुआ उस हमले में UN के एजेंसी के स्टाफ इसमें शामिल थे। UN की एक बॉडी है जिसका नाम है UNRWA। काम क्या है इसका? इसका काम है संयुक्त राष्ट्र राहत एवं कार्य एजेंसी। यहाँ पर मदद वगैरह पहुँचाना, लोगों को मदद देना, खास तौर पर फिलिस्तीनी समूह के लिए इसकी तैनाती की गई थी। अब इजराइल के इस सनसनीखेज आरोप के बाद UN ने क्या कहा? UN ने कहा कि हम इस मामले की जांच करेंगे, अगर हमें ऐसा लगता है तो दोषियों पर कार्रवाई करेंगे। पर नौ देशों ने कहा कि अगर UN एजेंसी के लोग ही इस तरीके की चीज़ों में शामिल रहेंगे तो ऐसे में हम उनकी फंडिंग नहीं करेंगे। नौ देशों ने इस एजेंसी की फंडिंग रोक दी है। भारत ने इस मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र की तरफ से जो जांच हो रहा है उसका स्वागत किया है। कहा अच्छी बात है, जांच करिए और जांच करके आप रिजल्ट लेकर आइए। हम फिलिस्तीन के बहुत अच्छे साझेदार रहे हैं, UN के जरिए हमने मदद भी फिलिस्तीन को पहुंचाई है, लेकिन आतंकवाद के खिलाफ हमारी जीरो टॉलरेंस की नीति रही है और हम इस बात से बेहद चिंतित हैं कि का स्टाफ 7 अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था। खैर, अब जांच की रिपोर्ट आनी अभी बाकी है और जांच की रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा। भारत फिलिस्तीन और फिलिस्तीनी शरणार्थियों को बड़ी मदद पहुंचा चुका है। बुरी तरीके से यूएनआरडब्ल्यूए के ऊपर भड़का था इजराइल, पर इस बीच UN का ना अपना एक बजट होता है, हर साल ये एक बजट तय करते हैं। एक सौ तिरानवे मेंबर हैं इसके और ये इंतजार करते हैं कि कौन एक समय सीमा के अंदर पैसे देता है, और जब ये पैसे मिल जाते हैं तो UN जो भी अपना काम वगैरह है, ऑफिस का काम या फिर और भी सारी चीज़ें अपने बजट के अनुरूप खर्च करता है। अब मन में आपके ख्याल आएगा कि कौन-कौन कितना कितना पैसा देता है, तो ये जो गोला देख रहे हैं आप, इस गोले में आपको सबसे ज़्यादा पैसे देने वाला देश मिलेगा अमेरिका। ये 2019 का ये आंकड़ा है, छह सौ चौहत्तर मिलियन डॉलर इसने दिया था। उसके बाद है चाइना तीन सौ सड़सठ मिलियन डॉलर, जापान दो सौ बासठ। ऐसे ही कई सारे देश हैं। मोटे-मोटे देशों में आपको America, China, Japan, Australia, Canada, Italy, UK, Germany, France, Spain ये मिलेंगे आपको। भारत की भी इसमें कुछ हिस्सेदारी है। भारत भी एक प्रतिशत देता है इस बजट में पैसे। और इस बार एक टाइमलाइन रखी गई, बोला गया कि आप पैसे दे दो। भारत की हिस्सेदारी बनती है करीब करीब बत्तीस से छत्तीस मिलियन डॉलर की। तो भारत ने यहाँ पर जो समय सीमा रखी गई थी उस समय सीमा में पैसे दे दिए। अब जरा देखिए दो हज़ार चौबीस की ये लिस्ट है, किन किन देशों ने पैसे दे दिए हैं। जनवरी महीने तक पैसे देने वाले देशों में सैंतीस देश ही मात्र हैं और इन सैंतीस देशों में भारत ने, Ukraine ने, अर्मेनिया ने, ये जो जितने छोटे-छोटे देश देख रहे हैं, अजरबैजान, बस एक यूके आपको दिख रहा होगा, इसने कुछ पैसे दिए हैं और इसके अलावे कहीं पर भी अमेरिका का नाम अभी तक नहीं दिख रहा है कि अमेरिका ने पैसे दे दिए हों। क्यूबा तक ने जो उसकी हिस्सेदारी बनती है उसने पैसे दे दिए हैं, पर अभी तक अमेरिका ने पैसे नहीं दिए हैं। खैर, अब इतना ज़्यादा पैसा यहाँ पर खर्च तो किया जा रहा है, लेकिन इस UN में जिसका जितना ज़्यादा मोटा पैसा लगता है, कहा जाता है कि UN में प्रभाव भी उसका उतना ही मोटा होता है। और दूसरी बड़ी चीज़ ये है कि ये बड़ा जंग लग चुका है, इस चीज़ को अब ख़त्म होना चाहिए। हालांकि भारत ने जो ये पैसे दिए हैं, इस पैसे को लेकर एक ट्वीट भी आया, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, जिसमें भारत की तारीफ की गई कि समय पे भारत ने पैसे दे दिए और ये इसने बहुत बड़ा काम कर दिया समय पे पैसे देकर, इसलिए thank you Delhi. खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ हमारे लिए इस वक्त सबसे ज़्यादा खास हो रहा है मालदीव। और मालदीव की रणनीति में अगर हम सिर्फ ये सोच रहे हैं कि छोटी मोटी उठापटक हो रही है अस्सी सैनिकों को लेकर, तो यहाँ बुरी तरीके से गलत है। और हाल फिलहाल में जो एक खबर आई थी कि भारत ने बजट में कटौती की है, तो उसके बाद पाकिस्तान ने फ़ोन किया है कि हम तुम्हारी मदद कर सकते हैं। पाकिस्तान भी इस चीज़ को जानता है कि दो बिलियन डॉलर वो खुद ही मांग रहा है, फिर भी आखिर किस तरह की मदद कर सकता है पाकिस्तान, मालदीव के राष्ट्रपति किस तरह की मदद चाहते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से मैं पहले मैंने कहा था दो देशों की एंट्री हो रही है मालदीव के अंदर। एक तो चाइना की एंट्री हो रही है और चाइना के डिप्टी पीएम चुपके चुपके मालदीव पहुंचते हैं, मालदीव में मुलाकात करते हैं और वहां के विदेश मंत्री से मिलते हैं और अपने जो मीटिंग है उस मीटिंग को बहुत लो प्रोफाइल रखते हैं और लो प्रोफाइल रखते हुए वापस आते हैं। ये तस्वीर हमने आपको दिखलाई थी। अब इसी बीच क्या होता है, भारत अपना बजट बताता है, पाकिस्तान और मालदीव के बीच में बात होती है। पाकिस्तान मालदीव को कहता है कि हम तुम्हारी मदद करेंगे। और इस बीच आप देखिए पाकिस्तान में कौन पहुंचा है, चाइना के अफगान में जो राजदूत हैं वो चाइना के बेहद खास राजदूत। पाकिस्तान किस तरीके की मदद दे सकता है ये आप अब अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो मदद होगा ना, ये मदद पैसा नहीं बल्कि ये मदद हो सकता है कि ऐसी ताकतों के जरिए करना चाहेगा पाकिस्तान जो भारत के लिए समस्या खड़ी करे। तो एक देश चाइना यहाँ एंट्री ले ही रहा है, यहाँ पाकिस्तान की भी एंट्री होती हुई दिख रही है। हालांकि ये सारा कुछ इतना आसान नहीं होने वाला है, भारत यहाँ पर हाथ पर हाथ धरे बैठा हुआ नहीं रहेगा। आने वाले दिनों में कई सारे घटनाक्रम देखने को मिलेंगे। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।